नमस्कार। जीवन में अगर आपको किसी भी चीज में एक्सपर्ट बनना है ना, तो ये तीन चीजें आपके अंदर होनी चाहिए। आप चाहे बिजनेस में एक्सपर्ट बनना चाहें, आप चाहे नौकरी में एक्सपर्ट बनना चाहें, आप चाहे किसी भी फील्ड में एक्सपर्ट बनना चाहें ना, तो ये तीन बातें आपके अंदर होनी जरूरी है। तभी आप उस विषय में, तभी आप उस फील्ड में एक्सपर्ट हो पाएंगे। अपन नहीं कहते हैं अरे यार वो तो उस विषय का ज्ञाता है, अरे यार वो तो उस फील्ड का महारथी है, अरे यार वो तो उस क्षेत्र का वो तो बड़ा ज्ञानी है। क्यों आखिर ये लोग किसी फील्ड में विशेष पहचान क्यों बनाते हैं, उस फील्ड में एक्सपर्ट क्यों होते हैं? ये तीन बातें उनके अंदर होती हैं और इन तीन बातों से ही उनको जीवन में सफलता मिलती है और वो टॉप पर पहुंचते हैं। तो ये तीन बातें आप भी देख ले कौन सी है। नंबर वन, समर्पण। आप किसी भी फील्ड को चुने, उस फील्ड के लिए आपको उसके प्रति समर्पण भाव देना होगा। जब तक आप उसके प्रति पूरे अपने तन मन से समर्पण नहीं होंगे ना, तब तक आप कभी उस फील्ड में एक्सपर्ट नहीं बन पाएंगे। आप बिजनेस कर रहे हैं ना, तो बिजनेस के प्रति आपको समर्पण करना होगा। आप नौकरी कर रहे हैं तो नौकरी के प्रति आपको समर्पण करना होगा। आप किसी खेल में खिलाड़ी हैं तो आपको उस खेल के प्रति समर्पण करना होगा, तभी आप जिंदगी में आगे बढ़ पाएंगे। समर्पण किसे कहते हैं? एकलव्य से सीखिए। जब गुरु द्रोणाचार्य ने एकलव्य को धनुर्विद्या सिखाने से मना कर दिया था, गुरु द्रोण ने कहा था कि मैं सिर्फ राजकुमारों को ही शिक्षा देता हूं, तो एकलव्य ने क्या किया था पता है आपको? गुरु द्रोण की एक मूर्ति बनाई, साक्षात मूर्ति बनाई और अपने आप को उस मूर्ति के प्रति समर्पण कर दिया और अकेले धनुर्विद्या सीखने लगे। मन ही मन में अपने गुरु को गुरु माना उस मूर्ति के रूप में और अपने आप को गुरु के प्रति समर्पण किया और सबसे बड़ा धनुर्धर बन के निकला। तो ये क्या था? ये एकलव्य का गुरु द्रोण के प्रति समर्पण ही तो था। मीराबाई का तो नाम सुना होगा आपने। जब मीराबाई भगवान श्री कृष्ण की भक्ति में कितनी लीन रहती थी, एक बार उनको जहर देने की कोशिश की गई थी।
मीरा ने जहर पी लिया था, लेकिन कैसे अपने आप को भगवान के प्रति समर्पण किया था कि मैं जहर पी रही हूं तो प्रभु आपको मुझे बचाना होगा। तो वो क्या था? वो समर्पण था। अगर आपको किसी फील्ड में महारत बनना है तो आपको समर्पण करना होगा। सेकंड, अनुशासन। किसी फील्ड में आपको एक्सपर्ट बनना है तो अपने जीवन में अनुशासन लाना होगा। बिना अनुशासन के आप किसी भी फील्ड में महारथी नहीं बन सकते। आपको एक क्राइटेरिया बनाना होगा। आपको यह समझना होगा कि मेरे को हर चीज अनुशासन में करनी होगी, हर चीज एक व्यवस्थित रूप से चलना होगा, तभी आप आगे बढ़ पाओगे। इतनी बजे वहां जाना है, इतनी बजे यह काम करना है, इतना समय पर यह काम होना चाहिए, हर चीज आपको अनुशासन में रह के करनी होगी, तभी आप उस फील्ड के एक्सपर्ट और महारथी बन पाएंगे। अदरवाइज नॉट, नेवर, कभी नहीं। थर्ड, नियम। आपको अपने जीवन में नियम बनाने होंगे। बिना नियम के आप कुछ नहीं कर पाएंगे। आपको लगातार कंसिस्टेंसी रखनी होगी अपने जीवन में। आपको नियम बनाना होगा कि इतनी बजे मुझे ऑफिस जाना है तो ऑफिस जाना है। इत-, आपको नियम बनाना होगा कि अगर आप खेल के फील्ड में हो तो मुझे इतनी बजे तक खेलना है तो खेलना है। आपको जीवन में अगर नियम नहीं होंगे ना तो आप किसी भी तरह से सक्सेस नहीं हो सकते। नियम आपको एक तरह से बांधते हैं कि आपको यह काम करना है तो करना ही है। नियम आपको कुछ करने की ललक पैदा करते हैं कि मेरे को यह काम करना है, इतनी बजे तो करना ही है। तो ये तीन बातें आपके जीवन में होनी चाहिए अगर आपको एक्सपर्ट होना है तो। समर्पण, अनुशासन और नियम। अगर ये तीन चीजें आपने अपने जीवन में उतार ली ना तो आपको सक्सेस होने से दुनिया की कोई भी ताकत नहीं रोक सकती। और आप यहां तक कि इतने एक्सपर्ट हो जाएंगे ना आपके फील्ड में कि उतना कोई नहीं हो सकता। इसलिए तीन नियम बहुत ही जरूरी है। इसी के साथ आज यही मेरा वीडियो आपको पसंद आए लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे।